टीवी इंडॉस्टी के सबसे हांसम और मोस्ट पॉपिलर आक्टर शरत मनोत्रा को तो सभी लोग जानते हैं जो कसम तेरे प्यार की सीरियल के बाद नागिन सीजन पांच में एक हतरनाग चील का रूप धारन की एक हुए नजर आये थे जिन में उनका लोग उनके करदार के अ को मिलने वाले हैं जिन में इनका लोग सबसे अलग और हट के दिखने वाला है इसलिए आज की हमारे इस वीजियो में हम आपको विद्रोही सीरियल में शरत मनोत्रा के नए लोग के बारे में बताएंगे तगर आप भी देखना चाहते हैं इनका वो नया लोग तो हमारे कैसा होगा इस बास से फैंस आस तक अंजवान थे लेकिन फाइनली शरत मनोत्रा को उनके शो विद्रोही में पहला लोग सामने आ गया जिसे देखकर आपको शरत मनोत्रा के नागे शो की याद आ जाए की जीहां शो विद्रोही के से सामने आया है उनका ये एथलैक्टिक जिसमें लंबे बाल, माथे पर चंदन का तिलक, सफेद धोती और पहलवानों जैसा बुलंद अंदास शरत की ये तस्वीर अखाड़े में कुछ्टी जैसी नजर आ रही है वही दूसी तस्वीर को देखिए जिसमें शरत भगवान जगणार्द की पूछों में मक्ण है ज अंदास में उनके नागिन सीजन पांच के लोग से बिलकुल अलग है लेकिन उनके एटलेटिक लोग में आपको वैसा ही जोश नजर आएगा जैसे कि नागिन सीजन पांच में वीर के अंदास में तीखने को मिला जिस तरह से नागिन सीजन पांच में शरत का करदार काफी दमदार था ठीक उसी तरह शो विद्रोही में भी उनका करदार काफी अलग और दमदार होने वाला है आपको बता दे कि इनके इस नए शो विद्रोही की शूटिंग भी शूरू हो चुकी है और इसका शो पहला प्रोमो भी जनता के सामने आने वाला है लेटेस्ट रिपोर्ट के मताबिक शूरत के नए शो विद्रोही की कहानी साल 1817 में ब्रिटेश इंडिया कामपनी के खलाफ उडीसा के विद्रोहों के इर्दिगर्द खुमे के जिसमे शूरत काफी दमदार करदार में नज़र आएंगे आपको बता दे कि इस शो में शरत के अलाबा अक्षरस सुलकना और शिल्पा तनुश्वा में भी नज़र आएंगे आपको बता दे कि इन दोनों अक्षरस से पहले टीवी की जाने मानी अक्षरस खुतिका सेंगर और सुरफी चुंदना को ये रोल आफर किया गया लेकिन उन पर ये रोल सूट ना होने की वज़र से शो मेकर्स ने उनकी जगाई ने रेप्लेस कर दिया वहीं आपको बता दे कि इस शो जल्द ही स्टाप्रस पर टेलिकास किया जाएगा तो दोस्तों आप कितने एक्साइटिड है टीवी के पॉपलर राकेश और अद्मनोत्रा के नए शो वित्रोगी को देखने के लिए आप हमें कमेंट बक्स में कमेंट करकर ज़रूर बताएं और साथ टीवी इंडास्टिय से जड़ी ऐसी और मजदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले